दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं तीस बाई चालीस हाउस प्लान की। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे। पूरा इसकी फ्रंट एलिवेशन की बात करें तो एक नॉर्मल फ्रंट एलिवेशन और एक न्यू अगर देखने को मिल रहा होगा आपको विद Porch के साथ मैंने डिज़ाइन किया है। हमारे एक पेड यूजर हैं, उन्होंने हमें कांटेक्ट किया और उनके कहने पर ये मॉडल को डिज़ाइन किया है। उन्हीं का पूरा ये मॉडल है। तो 30 बाई 40 फुट में पूरा डिस्कस करूँगा। इसका ग्राउंड फ्लोर पर मैंने क्या क्या क्रिएट किया है। फ्रंट एलिवेशन जैसा कि आप देख रहे हैं इस टाइप का होगा और साथ साथ में बेडरूम कितने निकले हैं, लेट बाद वगैरह सारा डिटेल आपको डिस्कस करने वाला हूँ। तो बने इस वीडियो में लगातार। मैं हूँ पंच छागड़े और आप देख रहे हैं अपना चैनल small house plan. अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें, इससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें। Small house plan पर दोस्तों आपको लगातार अपडेटेड वीडियो, नए नए मॉडल्स देखने को मिलते हैं जो आप देखकर एक आइडिया ले सकते हो और जब भी आप घर बनवाएं तो आप उस तरह के मॉडल क्रिएट करवा पाएँ। तो चलो, जो आज का मॉडल है तीस बाई चालीस फीट में उसे डिस्कस करता हूँ। सबसे मैं इसे जूम करके आपको दिखाता हूँ जिससे आपको उसका रियलिस्टिक व्यू देखने को मिल जाए। तो ये साढ़े तीन फीट का जो ऊपर बाउंड्री है, पहले मैं इसे डिस्कस कर लेता हूँ। उसमें हर एक कॉर्नर पर, ये चार कॉर्नर पर यहाँ पर आपको देखिएगा ये डिज़ाइन मैंने क्रिएट की है। ये आप ईंटों का भी करवा सकते हैं या यहाँ पर स्टील की रेलिंग ही लगवा सकते हैं। और इसके बाद ये बीच में आपका देखिए ओवल टाइप का जो आप देख रहे हैं, ये राउंड कलर का यहाँ पर मैंने स्टाइल क्रिएट किया है, ये भी आप क्रिएट करवा सकते हैं। ऐसा बिल्कुल सिमिलर इस कॉर्नर पर है और ये ओवल यहाँ पर भी क्रिएट है। इसके बाद सिमिलर बिल्कुल इस तरफ है। तो ये पूरा रेलिंग का डिज़ाइन हो गया जो आप फ्रंट एलिवेशन देख रहे हैं। अब हम बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की। पहले मैं बात कर लेता हूँ। तो ग्राउंड फ्लोर पर जैसे आप चलते हैं तो आप ये देखने को मिलता है आपको ग्राउंड फ्लोर पर। तो ये आप जो पट्टी से देख रहे हैं फर्स्ट फ्लोर का पार्ट, आप इसे इग्नोर करें। तो सबसे पहले यहाँ स्टेयर्स हैं, ये देखिए दो पिलर मिलते हैं जो कि मैंने Porch क्रिएट किया है। ये पिलर मिलते हैं, इसके ऊपर ये राउंड कलर का ये देखिएगा बीम मैंने क्रिएट किया है राउंड कलर का। इसमें थोड़ा सा मैंने कलर कॉम्बिनेशन इंक्लूड कर दिया है, इससे आपको इसका मॉडल और अच्छा लगे। और इसके बाद ये Porch जो है दस बाई दस फीट में लगभग बना हुआ है। और इसका मेन डोर आपका ये है। फ्रंट में दो बेडरूम है, इसलिए दोनों बेडरूम बेडरूम के लिए मैंने बाहर से एक स्टाइलिश विंडो दिया है, ये आप देख पा रहे होंगे। सिमिलर यहाँ पर भी देख पा रहे होंगे आप। इसका <clears throat> जो टेक्सचर है वो आप देखिए, जूम करके दिखाता हूँ। जो स्टाइल यहाँ पर क्रिएट किया, पहले छोटे छोटे दो पिलर हैं और उस पर ये गुमटी टाइप का बना हुआ है। तो ऐसा सिमिलर बिल्कुल यहाँ पर है। तो ये तो Porch की बात हो गई। अब इसके जब मेन डोर से ये है, यहाँ से जब एंट्री करते हैं तो आपको एक गैलरी मिलती है। इस गैलरी के लेफ्ट और राइट साइड दोनों तरफ कॉर्नर पर बेडरूम क्रिएट की है। दोनों बेडरूम के लिए यहाँ से एक डोर दिया, एक विंडो भी है, ऐसा ही बिल्कुल सिमिलर यहाँ है। इसकी साइज़ की बात करें तो इसका साइज़ ऑलरेडी मैं टू डी में डिस्कस कर चुका हूँ, वो सिमिलर साइज़ की गैलरी आपकी जाती है।
इसके बाद जैसे आप अंदर जाते हैं तो यहाँ पर आपको डाइनिंग एरिया मिलता है जो कि छोटा है हालाँकि। और लेफ्ट हैंड की बात करें तो यहाँ से स्टेयर्स आपका चढ़ने को होगा, आप जाएँगे टर्न होकर फिर से वापस आ जाते हैं। इसके जस्ट बगल में एक बड़ा सा आपको किचन एरिया मिलता है। ये किचन का एरिया है जो कि डोर यहाँ से साइड से विंडो भी दिया है। और जस्ट इसकी बात करें तो इस कॉर्नर पर भी एक मैंने बड़ा सा बेडरूम दे रखा है। तो 30 बाई 40 फीट में बहुत काफ़ी लगभग अगर हम बात करें तो पंद्रह बाई बारह, बारह बाई पंद्रह के अप्रॉक्स रूम है, तीनों रूम, तो काफ़ी बड़े बड़े बेडरूम क्रिएट हो जाते हैं। और देखिए यहाँ पर लेट एंड बात नहीं क्रिएट किया है क्योंकि उनकी रिक्वायरमेंट नहीं थी, उनका पीछे भी जगह पड़ा है, इसलिए मैंने यहाँ पर सबसे पीछे एक डोर दिया है जिससे वो पास होकर पीछे जा सकें। उनका पीछे लेट एंड बाथ क्रिएट पहले से ऑलरेडी था क्योंकि उन्हीं की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग बनाना था, तो उनकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग बनाना। अगर आप लेट एंड बाथ बनाना चाहते हैं तो आप इस स्टेयर्स के नीचे लेट एंड बाथ को कवर कर सकते हैं। अगर नहीं करना चाहते हैं वहाँ पर तो आप इस बेडरूम को थोड़ा सा छोटा कर दें और यहाँ पर लेट एंड बाथ आप बना दें, क्योंकि बेडरूम ये लगभग पंद्रह फीट का है तो दस फीट का आप इसे कर लें और पाँच फीट का लेट एंड बाथ के लिए निकाल दें। तो तीन बेडरूम, एक किचन और इसका स्टेयर्स, ये पूरा मॉडल बनकर रेडी हो जाता है। और अगर हम इसकी बात करें फ्रंट एलिवेशन की तो ये पिलर है, इसके बाद मैंने कलर कॉम्बिनेशन दिया है। इसके बाद ये बीम की जो हाइट है, ये पिलर जो है लगभग सात फीट में है और ये तीन फीट में पूरा डिजाइन कवर किया है, ये राउंड कलर का। और ये तो ये पूरा बनकर रेडी हो जाता है तीस बाई चालीस में। और फर्स्ट फ्लोर जैसा कि मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, साढ़े तीन फुट का चारों तरफ बाउंड्री, उसी में ये स्टील की बात करें, आयरन की बात करें, ये आप रेलिंग टाइप की देख रहे हैं, ग्रिल टाइप की, और ये ओवल टाइप का, सर्कल टाइप का आपका डिजाइन और मैंने क्रिएट किया। तो तीस बाई चालीस फुट में ओवरऑल ये मॉडल बनकर रेडी हो जाता है। जो हमारे कस्टमर थे उनको मैं हाँ टू डी प्लान उसका दे चुका हूँ। तो ये मॉडल कैसा लगा ज़रूर बताएं, अगर अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। अगर किसी भी टाइप का आप मॉडल क्रिएट करवाना चाहते हैं तो आप हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन में, व्हाट्सअप नंबर, आप कांटेक्ट करें, लेकिन वहाँ पर ध्यान ये रखना वो हमारी एक पेड सर्विस, वहाँ फिफ्टी परसेंट पेमेंट आपको एडवांस देना होता है, बाद बाकी बाद में। तो ये पूरा ओवरऑल मॉडल कैसा लगा जरूर बताएं। सबसे वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। कोई भी डाउट है तो कमेंट करके एक बार ज़रूर पूछें। Thanks for watching.